कलर्स टीवी के पॉपुलर सीरियल fanaa में हमने अब तक देखा पाखी और अगस्त्या कोल्ड चैम्बर में फंस जाते हैं और अगस्त्या अपनी जान पर खेलकर पाखी को बचा लेता है। आगे अगस्त्या पाखी को गोद में उठाकर ट्रीटमेंट के लिए ले जा रहा होता है और पाखी पूरी तरह ठीक हो जाती है। आगे ईशान कहता है, अगस्त्या तुम कैसे हॉस्पिटल आए? जिस पर अगस्त्य कहता है, मैं पाखी के रिगार्डिंग तुमसे बात करने आया था, मुझे वार्ड बॉय ने बताया कि तुम कोल्ड चैम्बर में हो। आगे ईशान कहता है, वैसे अच्छा हुआ तुम थोड़ा लेट हो गए, नहीं तो हम दोनों के बीच वो सब कैसे होता और हमारे बीच मिसअंडरस्टैंडिंग क्लियर हो गई है। आगे ईशान कहता है, मैंने पाखी को शादी के लिए प्रपोज किया है और उसने हाँ कर दी है। ये सुनकर अगस्त्य बहुत गुस्सा होता है। आगे अगस्त्य पाखी को एक सुनसान जगह पर ले जाता है और कहता है, उस इंसान ने तुम्हें एक बार धोखा दिया, उस पर तुम कैसे विश्वास कर सकती हो? मैंने अगर कहा कि कीलो पर चल दो तो तुम क्या चलोगी? आगे पाखी कीलो पर चलने वाली होती है कि वहां पर अगस्त्य अपने हाथ रख देता है, पर पाखी कहती है, प्यार मेरा है तो दर्द भी मुझे होना चाहिए, तुम किस चीज का इम्तिहान दे रहे हो? आगे ईशान और उसके पापा पाखी के घर रिश्ता लेकर जाते हैं और पाखी के पापा को मिठाई खिलाते हैं, पर उस मिठाई में कीड़े देखकर पाखी के पापा शॉक्ड हो जाते हैं। आगे अगस्त्य पाखी के घरवालों के सामने ईशान की इंसल्ट करते हैं। वहीं पंडित जी आते हैं कुंडली देखने के लिए और देखते भी हैं और कहते हैं कि इन दोनों की शादी हुई तो जान को खतरा है, पर अगस्त्य कहता है 22 फरवरी को शादी है, आज से 5 दिन बाद। वहीं अगस्त्य ईशान और पाखी की शादी की सारी जिम्मेदारी खुद पर लेता है और ईशान के लिए बैचलर्स पार्टी का ऐलान करता है। वहीं अगस्त्य ईशान को मारने की प्लानिंग करता है और कहता है, ये शादी एकदम यादगार होने वाली है, बाय डॉक्टर साहब। आगे पाखी को सगाई के लिए लहंगा पसंद नहीं आता है और अगस्त्य आकर उसे फाड़ देता है और कहता है, मैं तुम्हें लेकर जाऊंगा और तुम खरीद लो जो तुम्हें पसंद आए। यहाँ एपिसोड खत्म हो जाता है। और अब ऐसे में सोचने वाली बात यह है कि आखिर शादी में क्या घमासान करेगा अगस्त्य। जानने के लिए देखना ना भूले fanaa. टेलीविजन के लेटेस्ट अपडेट्स और चटपटी गॉसिप्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।